जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे हनुमान जयंती साल 2024 में कब मनाई जाएगी और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। साथ ही हम आपको बताएंगे हनुमान जयंती की पूजन सामग्री और संपूर्ण पूजा विधि के बारे में। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हनुमान जयंती के दिन राम भक्त हनुमान जी की पूजा की जाती है। शास्त्रों के अनुसार चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा के दिन हनुमान जी का जन्म माना जाता है। हनुमान जी को कलयुग में सबसे प्रभावशाली देवता माना गया है। हनुमान जी भगवान शिव जी के ग्यारहवें रुद्र अवतार माने जाते हैं और इनके पिता का नाम केसरी और माता का नाम अंजना था। आपको बता दें कि बजरंगबली भगवान श्री राम जी के परम भक्त थे। दोस्तों, हनुमान जयंती के दिन भक्त बजरंगबली के नाम का व्रत रखते हैं। इस दिन हनुमान जी को सिंदूर का चोला और बूंदी के प्रसाद का भोग लगाते हैं। ये दिन हनुमान भक्त के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। इस दिन लोग हनुमान मंदिर जाकर हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं। वहीं लोग इस दिन अपने घरों में सुंदरकांड और रामायण का पाठ भी करवाते हैं। दोस्तों, हनुमान जी को चिरंजीवी कहा जाता है, जिसका अर्थ है कभी न मरने वाला। बजरंगबली अपने भक्तों से शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि हनुमान जयंती की पूजन सामग्री क्या-क्या है। दोस्तों, पूजा के लिए लकड़ी की चौकी या पटा चाहिए होगा। इसके अलावा लाल कपड़ा या लंगोट, हनुमान जी की मूर्ति और फोटो, अक्षत, तुलसी की पत्ती, धूप, दीपक, घी, केला और लाल फूल, माला, चमेली का तेल, गुलाब, कनेर, सिंदूर, रोली, चंदन, जनेऊ, इत्र और पान का बीड़ा और नैवेद्य में गुड़ चना या बेसन के लड्डू आदि चीज़ों की सामग्री की आवश्यकता होती है। दोस्तों, इस दिन व्रत रखने वालों को कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है। हनुमान जी की पूजा में ब्रह्मचर्य का विशेष रूप से ध्यान रखा जाता है। इसीलिए आपको हनुमान जयंती के दिन एक दिन पहले से ही ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए और ज़मीन पर ही सोना चाहिए। दोस्तों, हनुमान जयंती के दिन सुबह उठकर राम, सीता और हनुमान जी का स्मरण करते हुए स्नान करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद पूर्व दिशा की ओर मुख करके लाल आसन पर बैठें। अब आप एक लकड़ी की चौकी पर गंगा जल छिड़कें और उस पर लाल वस्त्र बिछाकर भगवान हनुमान जी की मूर्ति स्थापित करें। साथ ही सीता राम की भी मूर्ति स्थापित करें या आप राम दरबार की भी फोटो रख सकते हैं। इसके बाद हनुमान जी के आगे चमेली के तेल का या शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएं।
और उन्हें लाल पुष्प, चोला, सिंदूर आदि अर्पित करें। हनुमान जी को लाल लंगोट और जनेऊ अर्पित करें, इत्र छिड़कें। तत्पश्चात हनुमान चालीसा का पाठ करें और हनुमान जी के मंत्रों का पाठ करें। इसके बाद पान का बीड़ा अर्पित करें और भगवान जी को भोग अर्पित करें। दोस्तों, हनुमान जयंती के दिन सभी प्रकार की मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए रामचरितमानस का पाठ करना अत्यंत ही शुभ होता है। भोग लगाने के बाद हनुमान जी से क्षमा याचना अवश्य करें, क्योंकि अक्सर पूजा में जाने अनजाने कोई न कोई भूल हो जाती है। अगर हो सके तो इस दिन बंदरों को गुड़ और चना भी अवश्य खिलाएं। तो चलिए जान लेते हैं कि साल 2024 में हनुमान जयंती कब मनाई जाएगी। दोस्तों, हनुमान जयंती 13 अप्रैल 2024 दिन मंगलवार को मनाई जाएगी और पूर्णिमा तिथि की शुरुआत 23 अप्रैल 2024 की सुबह तीन बजकर पच्चीस मिनट पर हो जाएगी और पूर्णिमा तिथि की समाप्ति 14 अप्रैल 2024 की सुबह पाँच बजकर अठारह मिनट पर होगी। दोस्तों, हनुमान जयंती की पूजा के लिए दोपहर का समय शुभ माना गया है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।